हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत शानदार होंगे, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे बच्चे लोग। वैसे तो मैं इसके लिए सेपरेट वीडियो भी बना देता, बट मुझे ज़रूरी लगा कि अंकित सर के साथ ही इसमें आया जाए। तो बच्चों, आप लोगों से इतनी दरख्वास्त है कि अब आप त्यौहार वगैरह सब कुछ मना चुके हो, हम लोग भी जितना भी छुट्टी जो भी डिस्टर्ब होनी थी क्लासेस हो चुकी हैं। कल से आप सब लोगों को पता है कि हम लोग गागर में सागर सीरीज लेकर के आ रहे हैं और गागर में सागर सीरीज बच्चे पैट में जिस बच्चों ने देखी थी और सिर्फ गागर में सागर देख के गया था, तो बच्चों ने यही बोला था कि शायद सर पेपर आउट तो नहीं करा दिया आपने। तो बच्चों उसमें टीचर्स ने अपना अनुभव झोंका था कि क्वेश्चंस कैसे कैसे मिल सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आपको 100% उसी में से क्वेश्चन मिलेंगे, पर मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि उसको करने के बाद जो एग्ज़ाम से पहले एक डर होता है ना बच्चों कि हम सर कैसे पढ़ें, हम क्या पढ़ें, हम क्या ना पढ़ें, क्या छोड़ें, हमें तो कुछ याद ही नहीं रह रहा, मेरी डेट आ गई सर, मेरे को कुछ भी याद नहीं है, तो ऐसा लगने लगता है। उस डर को काफी हद तक दूर कर देती है गागर में सागर सीरीज बच्चों। तो कल सुबह 8 बजे से न केवल मैं एक क्लास लेके आऊंगा, बल्कि आपको एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर इतना जोश कूट कूट कर भरने वाला हूं, ताकि आपको ये लगे कि बच्चे एग्जाम तो कुछ भी बड़ी चीज होती ही नहीं है कभी, ठीक है। अगर उसको हम अपने 100% से दें, अपने जितनी भी ताकत है उसको अगर उसमें झोंक दें, जितना हमसे आता है हम उसमें बेस्ट कर जाएं, तो बच्चों सिलेक्शन बहुत बड़ी बात नहीं होती। वो चीज सिखाएगी कल ये आपकी हिंदी की क्लास, जिसमें बच्चों आपका एक कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल पे मैं पहुंचाना चाहता हूं। और जो डर है एग्जाम से पहले का, वो अमूमन सी बात है कि आप कितनी भी तैयारी क्यों ना कर लें, वो लगना स्वाभाविक है, वो काफी हद तक मैं दूर कर दूंगा, ठीक है बच्चों। लेकिन उसके लिए आपको जरूरी होगा कि आप उस क्लास को पूरी तरीके से पूरा ये मान के कि भाई मेरी ये क्लास जो होगी ना, जो मैंने हिंदी में पढ़ा है वो सारा रिवीजन करा देगी। बच्चों 250 क्वेश्चंस होंगे और 250 क्वेश्चंस ये मान के चलिएगा, आपका टारगेट होना चाहिए कि हिंदी है तो 230 प्लस क्वेश्चन मुझे करने ही करने हैं। अगर आप 250 में से 230 कर जाते हैं तो कौन रोक पाएगा आपको 25 में से 25 करने से? कोई नहीं रोक सकता, ठीक है बच्चों। चलिए तो हम कल मिलेंगे बच्चों सुबह 8 बजे। और ये सीरीज जो अंकित सर करा रहे हैं, ये जीएस की, इससे पहले मैथ्स की, फिर रीजनिंग की, और वो सब होती थी बच्चों कंटिन्यू। हिंदी की 2 बजे से लगातार ये चलती रही हैं और लगातार 4 5 6 महीने ये चली हैं। आज उसका सुपर एंडिंग हो रही है, क्योंकि कल से गागर में सागर सीरीज 16 तारीख यानी 15 तारीख से चल, तक चलेगी। 16 से हम सीधा सीधा आपके एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है वो करवा रहे होंगे। 16 से एग्जाम कैसा आ रहा है एकदम से।
ऑलमोस्ट 100 के 100 क्वेश्चन आपको बता रहे होंगे कि भैया ये 100 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हैं। तो जो 17 वाले हैं वो बिल्कुल सतर्क हो जाएंगे कि पेपर में क्या एक्स्ट्रा आ रहा है, मुश्किल आ रहा है, आसान आ रहा है, कितना करना सेफ है, वो सारी चीजें आपको हम 16 को ही बता देंगे बच्चों। 15 तक हम अपना अनुभव, अपना जितना भी हम कर सकते हैं आपके लिए वो कोशिश करेंगे। हर टीचर गागर में सागर 13 तक खड़ा रहेगा। 14-15 में एक सुबह एक शाम, एक सुबह एक शाम, टोटल 4 मॉक टेस्ट कराएंगे, लाइव मॉक टेस्ट, जो बिल्कुल SSC GD pattern जो हमारे टीचर बेहतर दे सकते हैं कि भैया इससे अच्छा मॉक टेस्ट नहीं हो सकता, वो लाइव मॉक टेस्ट करा रहे होंगे बोर्ड पर। 14-15 सिर्फ उसमें देंगे हम, ताकि आपका कॉन्फिडेंस आ सके रिवीजन करने के बाद कि मेरा स्कोर में इतना इंक्रीमेंट हुआ है। ठीक है, अब 13 तक हम रिवीजन, 14-15 को टेस्ट, 4 टेस्ट 2 दिन में। ठीक है बच्चों, तो वो सब हमारा प्लान का हिस्सा है। 16 तारीख से आपका पेपर है, उसके लिए लगातार आपको शुभकामनाएं हम देते रहेंगे। ओके बच्चों, बाय बाय, फिर मिलते हैं।